हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बच्चे की पजामी, यानी पजामा, पजामी आप लेगिंग जो भी बोल सकते हैं उनको। तो ये है new born baby का, new born baby से लेके सिक्स मंथ तक, ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक के बच्चे का है ये। और ये वुलन में है और ये है फ्रेंड्स, ये जो है जैसे बच्चे को डायपर पहनाते हैं ना, उसी हिसाब से इसको बनाया हुआ है। क्योंकि बच्चे का ये वाला जो हिस्सा है ये बिल्कुल अलग तरीके से बना है। पजामी में वैसे इतना यहाँ पे कम स्पेस रहता है, अगर हम मार्केट से भी लेते हैं ना तो इसमें कम रहता है। और वैसे नॉर्मल बड़े बच्चे के लिए बनाते हैं तो भी यहाँ से इतना बड़ा स्पेस नहीं होता। तो यहाँ पर मैंने ये बनाया है डायपर के हिसाब से, क्योंकि छोटे बच्चे को डायपर लगता है और इसके अंदर भी हम एक कॉटन की पजामी जो है वो बच्चे को पहनाते हैं। कॉटन का कोई भी कपड़ा हम अंदर पहनाते हैं जिससे बच्चे को कोई रैश ना हो वुलन से, या कई बार होता है बच्चों को ये चुभती भी है, कई बच्चों को शूट भी नहीं करती वूल, तो इस तरह से अगर अंदर कॉटन पहना दें तो ऊपर से हम फिर ये वुलन जो है वो पहना सकते हैं। तो मैंने उसी हिसाब से ना इसको बनाया हुआ है। तो ये है ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक के बच्चे का, और इसके साथ का ही मैं एक और बना रही हूँ, तो वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करके दिखाऊंगी कि किस तरीके से हमने इसको बनाया है। और ये थोड़ा सा अलग है, इसमें ऊपर जो है यहाँ पे मैंने ये नाड़ा डाला है इसमें, और इसको थोड़े अलग ढंग से ऊपर से बनाया है। इसका वीडियो भी है मेरे चैनल पे, जो यहाँ पे ये इस तरह इस तरीके से बनाया हुआ है ऊपर से, उसका लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगी। और है वैसे ये बहुत ज़्यादा सिंपल है यहाँ से। तो इसके साथ का पहले मैंने एक स्वेटर डाला था, बेबी कार्डिगन डाला था और उसकी बूटी और उसकी जो कैप है वो डाली थी, लेकिन ये पजामी जो है जिसके लिए बनाई थी उन्होंने बोला कि इस तरीके से आप बना के दीजिए हमें, तो ये मैं उसी तरह से उनके हिसाब से इसको बनाया है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर दूं, क्या पता आपके काम आ जाए। तो ये फ्रेंड्स इस तरीके से है, तो मैं आपको अब शेयर करके दिखाती हूँ कि आगे हम इसको किस तरह से बनाएंगे। और अगर फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करना अगर आपको पसंद आएगी तो। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं ये दूसरे कलर का यहाँ पे बना रही हूँ, और ये जो है फ्रेंड्स इसी तरीके से बनाना है जैसे हमने वो बनाया है। तो मैं ये आपको दिखाऊंगी, बस थोड़ा सा इसमें चेंज है कि यहाँ पर मैंने नीचे बॉर्डर बनाया है, एक एक फंदा उल्टा एक सीधे का नीचे से, और ऊपर फिर यहाँ पे मैंने रखे हैं, यहाँ पे फोर्टी फंदे रखे हैं, चालीस स्टिचेस जो है मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं। और उसके ऊपर मैंने बॉर्डर के बाद यहाँ पे दस फंदे जो हैं इसमें बढ़ाए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर को बनाया है, तो वो मैं आपको यहाँ पे नाप के दिखाती हूँ कि कितना हमने इसको ऊपर को बनाना है, क्योंकि इसकी जो लेग है वो ज़्यादा ऊँची नहीं हमें यहाँ से लंबी नहीं बनानी। पहले हम देखिए यहाँ से ही मैंने यहाँ से इसको बनाया है। चार, साढ़े चार इंच के करीब, यानी सवा चार इंच के करीब है ये बॉर्डर से लेके। तो ये डेढ़ इंच के करीब हमारा बॉर्डर है और उसके ऊपर हमने यहाँ पे ढाई इंच इसको ऊपर को यहाँ पे बना लिया है। तो अब हमने इसका जो हिस्सा है ना, ये ऊपर से बनाना है अलग तरीके से। और ये वाली जो है, इसमें मैंने नीचे यहाँ पे उल्टे उल्टे फंदों का बॉर्डर बनाया है नीचे से। ये देखिए, इसको आ, मैंने उल्टा सीधा नहीं बनाया, ये थोड़ा सा लूज रहता है और ये जो है ये आपको नीचे से थोड़ा सा टाइट हो जाएगा पजामे जैसा। तो ये बिल्कुल पजामे जैसा हो गया और ये नीचे से थोड़ा सा जैसे यहाँ पे बिल्कुल टाइट जैसा थोड़ा हो जाएगा नीचे से। ये देखिए इस तरह से आएगा ना नीचे से, तो इस तरीके से है। तो चलिए फिर आगे इसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये चालीस फंदे यहाँ पे हैं और ऊपर हमने इसमें कर दिए हैं पचास फंदे। दस फंदे मैंने यहाँ पे नीचे से ही बढ़ा लिए थे, पचास फंदे अब हमारे यहाँ पर हो गए हैं। थोड़ा सा लूज इसको हम बनाएँगे ताकि बच्चे इसके अंदर एक और पजामी कॉटन वाली भी पहन सके और ऊपर से ज़्यादा लूज बनाएँगे ताकि इसमें बच्चे का डायपर जो है वो इजीली आ जाए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, अब हमने, मैंने आपको ये बताया कि हमने यहाँ पे इसको बना लिया है, ये साढ़े चार, पौने पाँच के करीब, पौने पाँच इंच के करीब बना लिया है। उसके बाद हमने इसको देखिए किस तरीके से बनाना है, क्योंकि इसका जो आसन रहेगा ना, बच्चे के पजामे का आसन बड़ा रहेगा, बाकी पजामियों के अल, से अलग रहेगा ये थोड़ा सा। तो हम देखिए यहाँ पे कैसे करेंगे, यहाँ से हम फंदे बढ़ाएँगे। तो उस तरीके से मैंने आपको यहाँ पे दो तरीके से फंदे मैं आपको बता देती हूँ। एक तो आप ना इसमें ऐसे फंदे बढ़ा सकते हैं इस तरह से, इस तरीके से फंदे आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं ऐसे करके। तो हमने यहाँ पे छः फंदे बढ़ाने हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए किस तरह से फंदे बढ़ा रही हूँ। ये जो मैंने बताया सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल। और उसके बाद हम देखिए किस तरह से ऐसे फंदा निकालेंगे। अब ये जो फंदा निकला इसको हम ऐसे ले लेंगे, फिर इसी फंदे को ऐसे उठाएँगे। एक हो गया हमारे पास, ये देखिए दो हो गए, इसको भी हम इस तरीके से ले लेंगे, दो फंदे, फिर इस फंदे को भी बुनेंगे, फिर ये हो गए तीन फंदे, फिर इस फंदे से जो अभी हमने बनाया उसको बुनेंगे, ये हो गए चार, फिर इसी फंदे को दोबारा ले लेंगे तो ये हो गए पाँच, और फिर एक फंदा और बढ़ा लेंगे तो ये हो गए हमारे पास यहाँ से ये छः फंदे। तो ये यहाँ पे हमने बना लिए छः फंदे। तो जैसे मैंने आपको दो तरीके बता दिए इसके, आप उस तरह से कर सकते हैं। ये हम उल्टी साइड पे अभी बना रहे हैं तो इस तरह से बढ़ा रहे हैं। मैं सीधी साइड पे जब उस साइड आऊँगी ना, दूसरी तरफ़ तो आपको सीधी साइड से भी बना के दिखा दूँगी। तो अब हमने इन सबको उल्टा उल्टा बना लेना है, क्योंकि इसमें मैं कोई डिज़ाइन नहीं डाल रही हूँ, बहुत सिंपल इसको बना रही हूँ, प्लेन, क्योंकि इसकी जो स्वेटर है उसमें डिज़ाइन है, उसका वीडियो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसी कलर का आपने देखा भी होगा, उसको कुछ फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारे छह फंदे हमने इस कोने पे यहाँ पे बढ़ा लिए। यहाँ पे देखिए इस तरह से छह फंदे हमारे यहाँ पे बढ़ गए। तो अब हमने ना ये जो सिलाई है पूरी उल्टी उल्टी करके यहाँ तक बुन लेनी है। तो मैं इसको यहाँ तक बुन लेती हूँ, फिर उसके बाद आपसे मिलती हूँ सीधी साइड पे। तो देखिए ये सिलाई हमारी यहाँ तक खत्म हो गई। अब हम इसकी सीधी साइड पे आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हमने छह फंदे बढ़ाने हैं। तो ये आएँगे सीधी साइड से। उल्टी साइड से मैंने आपको बता दिए, सीधी साइड से हम इस फंदे को ऐसे लेंगे, पहले फंदे को ऐसे बुनेंगे। अब ये जो फंदा निकल आएगा इसको हम ऐसे ले लेंगे और सीधा सीधा ही बुनेंगे ऐसे करके। ये दो, अब इसको छोड़ना नहीं है, तीन, फिर ऐसे पिरोते जाना है, चार, ये पाँच और ये छः। ये यहाँ पे छः फंदे हमारे हो गए इस तरीके से। ये छह फंदे देखिए, ये तो हमारा इसका पहले का फंदा था, दो चार और ये दो छः। अब हमने इसको भी ऐसे ही सीधा सीधा बुन लेना है, जैसे हमने दूसरी साइड से उल्टा उल्टा बुना था ना, वैसे ही इसको भी हमने सीधा सीधा बुन लेना है। तो ऐसे ही हमने अब इसको थोड़ा बुनते जाना है ऊपर तक। अब ये देखिए कितना बनाएँगे हम इसको, पाँच छः इंच के करीब हमने इसको बनाना है, ऐसे ही प्लेन प्लेन। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से, तो एक लेग जो है वो मैंने बना के रखी है, वो मैं आपको दिखा देती हूँ इसकी। तो ये फंदे आपने ऐसे ही बढ़ाने हैं, बहुत ज़्यादा सिंपल है ये, पर ये पजामी आपको बहुत काम आएगी अगर आपने छोटे बच्चे को बना रहे हैं तो इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए ये एक लेग जो है हमने यहाँ पे बना ली हुई है, ये देखिए, ये देखिए, ये इसके ऊपर जो है ये है बॉर्डर, जिसमें हम ऊपर डोरी डालेंगे बांधने के लिए बच्चे को। आप इलास्टिक भी डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे ये इस तरह से जाली बनाई है ऊपर, ये होल बनाए हैं ना इसमें, और दो उल्टे दो सीधे के ऊपर मैंने बॉर्डर बनाया है इसमें। ये डेढ़ इंच के करीब ऊपर मैंने इसको बनाया है। तो इससे पहले जो है हमने ना, ये मैं अभी बता देती हूँ आपको, ये देखिए, ये छः इंच है हमारा यहाँ तक। बॉर्डर बॉर्डर तक हमारा छः इंच है और उसके बाद हमने ये डेढ़ इंच के करीब ये देखिए साढ़े सात, ये इसके आगे है, ये साढ़े सात टोटल। तो इसकी जो लेंथ मैंने बनाई है, थोड़ा सा लंबा बनाया है ये, दस इंच है ये फ्रेंड्स टोटल। ये दस इंच है और ये जो है ये थोड़ा सा छोटा है, इसका बॉर्डर जो है ये डबल बना दिया है यहाँ पे, ये नौ इंच है, एक इंच का फ़र्क है इन दोनों में। और इसका जो बॉर्डर है इसमें बहुत ज़्यादा सिंपल है क्योंकि यहाँ पे देखिए ये नौ इंच बनाने के बाद ना उसके बाद यहाँ पे जो डेढ़ इंच मैंने आगे को बनाया, इसको हमने बीच में यहाँ पे जाली बनाई, जैसे इसकी जाली बनाई दो फंदों के बाद यहाँ पे यहाँ पे दो फंदे बुनने हैं, फिर एक जाली बनानी, दो इकट्ठे बुनने हैं, फिर एक जाली, दो दो एक साथ और एक जाली, दो एक साथ एक जाली, ऐसे करके इनको बनाया। फिर उसके बाद जितना बनाया उसको हमने यहाँ पे डबल कर दिया, ये देखिए। और उसके बाद इसको हमने यहाँ से सुई से इसको सिल लिया है यहाँ पर। और इसको हम सिलेंगे नहीं क्योंकि इसमें हमने ऐसे ओपन रखा हुआ है यहाँ से, तो ये मैं यहाँ तक बना लेती हूँ। फिर आपको ना एक बार ये वाला शेयर कर दूंगी ऊपर। यहाँ से बहुत सिंपल है ये, छह फंदे मैंने आपको यहाँ पे बढ़ा के दिखा दिए और इसका नाप भी मैंने आपको यहाँ से दे दिया। तो आप यहाँ तक बना लीजिएगा पूरा। उसके बाद दो उल्टे दो सीधे फंदों की यहाँ पे छह सिलाइयाँ मैंने बनाई हैं। उसके बाद मैंने एक जाली वाल जाली बनाई है, दो फंदे एक साथ और एक जाली इस तरह से। फिर यहाँ पे चार सिलाइयाँ और बनाने के बाद इसको बंद कर दिया है। तो इस तरीके से इसको बनाया है। तो ये भी मैं ये कंप्लीट करती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको इस जोड़ना बता दूंगी और ये ऊपर जो जाली हमने बनाई है ये भी आपको बता दूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ये देखिए इसकी लेंथ जो है ना, ये पजामी का जो आसन है वो हमने यहाँ पे बना लिया। तो मैं आपको बता देती हूँ कि हमने ये कितना बनाया। यहाँ पर देखिए ये ये हमने छः इंच ये बना लिया। छः इंच बनाने के बाद मैंने यहाँ पे ये देखिए मैंने यहाँ पर छः सिलाइयाँ ऊपर इसकी बना ली, दो उल्टे दो सीधे। ये बॉर्डर मैंने यहाँ पे इसका ऊपर बना लिया, दो उल्टे और दो सीधे फंदों का, छह सिलाइयाँ मैंने इसकी बना ली। तो अब हमने इसमें ना इसमें होल बनाने हैं, जो हमने इसमें डोरी डालनी है ऊपर उसके लिए। तो देखिए फ्रेंड्स किस तरीके से हमने बनाना है। पहले दो फंदे जो हैं, पहले को हम स्लिप करेंगे। पहले दो फंदे उल्टे हैं हमारे, तो एक हमने उल्टा ही पर्ल वाइज स्लिप किया, दूसरा एक उल्टा बना लिया। अब हमने धागा इधर ही रखना है और ये जो हमारे दो सीधे फंदे हैं इनको हमने यहाँ पर इस तरह से दो को एक साथ लेना है। यहाँ पर एक जाली बनानी है और ऐसे दो का एक कर देना है। थोड़ा सा लूज लेंगे हम इसको, बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं लेना, लेकिन थोड़ा सा लूज लेंगे। तो दो का एक कर दिया, एक जाली के साथ हमने यहाँ पे एक फंदा जो है वो बढ़ा लिया। अब फिर धागा अपनी साइड करेंगे। यहाँ पर दो उल्टे फंदे हैं तो इस तरीके से जाली बना लेंगे धागे को लपेट के और दो फंदे का हम यहाँ पर एक कर देंगे। जैसे जैसे हमारे फंदे आएँगे ना, उसी तरीके से हम इनको बनाते चले जाएँगे। अब फिर दो फंदे सीधे आ रहे हैं, धागे को इधर ही रखना है और यहाँ पर सीधी साइड से दो का हमने एक कर देना है, एक ऐसे जाली बनाते हुए। तो जो फंदा कम हो रहा है ना, वो जाली से बढ़ भी रहा है और यहाँ पर हमारा होल भी ये बन रहा है। अब धागा अपनी साइड करेंगे, अगले दो फंदे उल्टे हैं तो यहाँ पर एक जाली ऐसे बना देंगे लपेट के, ठीक है, घुमा के बना लेनी है आपने। और आप सीधा भी बुन सकते हैं सारा, अगर सीधे सीधे बुनना चाहे तो सीधे भी बुन सकते हैं। अब धागे को अपनी साइड रखना है और दो का एक करना है, ऐसे जाली बन गई और दो का एक हो गया। फिर धागा अपनी साइड को इस तरह से एक जाली बना ली हमने और दो का एक कर दिया। तो इसी तरीके से ना हमने सारे फंदे जो हैं आगे इसी तरह से बुन लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये आ गया सारा। अब हमने उल्टी साइड से एक सिलाई बुनने के बाद इसमें छह सिलाइयाँ और बना लेनी हैं और फिर हमारा ये पजामी जो है ये कंप्लीट हो जाएगी। अब फिर दो उल्टे दो सीधे ही हमने बना लेने हैं। अब जो जैसे फंदे थे उनको हमने वैसे ही बना लेना है। ये दो फंदे सीधे हैं तो इनको सीधा बना लेना है। अपनी साइड करके ऐसे दो उल्टे हैं तो इनको दो को उल्टा बना लेना है इसी तरह से। दो फंदे ये उल्टे हैं तो इनको हमने उल्टा बुन लिया। धागा पीछे करेंगे और ऐसे ही ना हमने दो उल्टे दो सीधे करके ये सिलाई बुनने के बाद हमने छह सिलाइयाँ और इसमें बना लेनी है और फिर हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। अभी देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए रेडी हो गया हमारा ये ऊपर से बॉर्डर जो है और इसमें ये डोरी के लिए होल भी इसमें बन गए ना तो ये दोनों हमारे बिल्कुल तैयार हो गए। अब हमने इनकी सिलाई कर लेनी है। तो सिलाई फ्रेंड्स कैसे करनी है देखिए, ये जो हमारे ये आसन है ना, जहाँ से हमने यहाँ से फंदे बढ़ाए थे, ये दोनों साइड का हम ऐसे रखेंगे एक साथ, इस तरीके से। तो यहाँ से हमने इनको ऊपर तक ऐसे सिल लेना है इस साइड से। फिर हमने इनको ऐसे कर देना है, या आप सीधे सिलना चाहते हैं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं इनको। फिर दूसरी तरफ़ से यहाँ से सिल देना है दोनों साइड से, पहले इधर से और इधर से, इन दोनों तरफ़ से हमने सिलना है, यहाँ सिलाई कर लेनी है। फिर उसके बाद हम इसको ऐसे करेंगे और फिर यहाँ से सिल लेंगे यहाँ तक।
ये जो है, यहाँ से यहाँ तक दोनों साइड से ऐसे सिल लेंगे। तो एक बार मैं थोड़ा सा सिल के भी दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से ना ऊपर से बंद किया था तो मैंने यहाँ पे धागा जो है वो लंबा छोड़ा हुआ है। तो मैं तो सीधी साइड से सिलाई करती हूँ ना तो देखिए मैंने पहले भी आपको कई वीडियो में ये शेयर किया हुआ है। इस तरह से हम यहाँ से इनको स्टार्ट करेंगे ऊपर से। तो ये सीधी साइड से इस तरह से एक साइड से ऐसे उठाएँगे। ये मैं थोड़ा पास कर देती हूँ और फिर दूसरी साइड से हम ऐसे उठाएँगे बिल्कुल किनारे किनारे पे। सीधी साइड से जब हम सिलाई करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा सफ़ाई से सिलाई आती है और सिलना भी बहुत ज़्यादा आसान होता है। जो डिज़ाइन होते हैं, कई बार दो कलर का स्वेटर हम बनाते हैं ना तो उनके डिज़ाइन भी हम बहुत इजीली जो है वो मिला सकते हैं दो पल्लों के आराम से, इस तरीके से। अब इधर से उठाएँगे, फिर इधर से उठाएँगे। बस ऐसे ही आप उठाते जाइए और इसकी सिलाई जो है बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी होती चली जाएगी। जैसे सिलाई ऐसे हो जाएगी जैसे आपने मशीन से सिलाई की हो, इस तरीके से। जब आप ऐसे सिलाई करेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से सिलाई जो है वो इसकी हो जाती है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से एक साइड से हमने इसको जोड़ लिया इस तरह से। अब ऐसे ही ना हम इस तरफ़ से भी जोड़ लेंगे। जो ये वाला किनारा है ना, इसको भी अब हम ऐसे सिल लेंगे। ये देखिए ऐसे तो देखिए मैंने सीधी सीधी साइड से इसको स्टिच किया है और ये देखिए उल्टी साइड से फिर हमारा ऐसा आता है। बिल्कुल जैसे हमने मशीन से सिलाई की हो उस तरह से। और सीधी साइड से ये देखिए ऐसे बिल्कुल बहुत अच्छे सफ़ाई से आता है ये। तो इसी तरीके से ना हम इधर से भी स्टिच कर लेंगे इसको यहाँ से, क्योंकि मैंने धागा यहाँ छोड़ रखा है ना तो यहाँ से हम कर लेंगे और नीचे तक, जहाँ तक हमने फंदे बढ़ाए थे ना ये आसन के, यहाँ तक हमने इसको स्टिच कर लेना इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से ये पूरा जुड़ गया, अब यहाँ से बचा साइडों से, ठीक है। तो ये भी हम ना एक साइड से ऐसे स्टार्ट करेंगे और इसको यहाँ तक ऐसे ख़त्म कर देंगे। तो इस तरीके से मैं ये भी स्टिच कर लेती हूँ, जैसे हमने यहाँ से किया वैसे ही हमने अब इधर से कर लेना है। तो उसके बाद फिर मैं आपको एक बार फाइनल लुक देती हूँ इसका और उसके बाद इसका मेज़रमेंट भी आपको बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये रेडी हो गया, हमने इसको सिल लिया सारे को, ये देखिए।
आगे पीछे से, नीचे से, सब जगह से, जहाँ से इसमें सिलाई लगनी थी ये सारा लगा दिया। यहाँ से हमने स्टिच कर दिया इसको और ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारा ये पजामे जो है अब तैयार हो चुकी है और इसमें ऊपर हम डाल देंगे एक नाड़ा, यानी एक डोरी डाल देंगे क्रोशे से बना के। वो अगर आपको आती है तो उस तरीके से आप बना दीजिएगा, नहीं तो मैंने वीडियो डाल रखी है, अगर देखना चाहो तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं कि क्रोशिए से आप एक डोरी या नाड़ा आप किस तरीके से बना सकते हैं। मैं इसमें लिंक आपको शेयर कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी और आई बटन में भी ऊपर आपको लिंक जो है वो मिल जाएगा, तो आप वो ज़रूर देखिएगा अगर आपको उसकी ज़रूरत होगी तो। और इसका मैं मेज़रमेंट आपको यहाँ पे दे देती हूँ। इसकी टोटल लेंथ है दस इंच और इसका जो ये आसन है यहाँ से ये है साढ़े छः इंच और यहाँ से जो है यहाँ से भी ये साढ़े दस इंच है, क्योंकि यहाँ से बच्चे को डायपर चाहिए होता है, डायपर के लिए लूज चाहिए यहाँ से, इसलिए मैंने यहाँ से इस तरह से ये बनाया है। अगर आपको डायपर वाला नहीं बनाना है, इससे आप आइडिया लेके बड़ी पजामे भी बना सकते हैं। यहाँ से थोड़ी लूज, यहाँ से कम लूज रखनी है तो यहाँ पे जो है वो आप कम फंदे आप यहाँ पे उठाएं। जैसे मैंने छः फंदे उठाए हैं तो आप चार फंदे उठाइएगा, इस तरीके से आप ये बना सकते हैं। और यहाँ से नीचे से भी देखिए इसकी जो ये मोहरी आई है ये है ढाई इंच, यानी टोटल पाँच इंच है ये दोनों तरफ से घुमा के। तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं और जो मैंने आपके साथ एक और यहाँ पे शेयर किया, आप इसको इस तरह से भी बना सकते हैं। जैसे यहाँ से ये ओपन है, इस तरीके से भी आप इसको बना सकते हैं। तो आपको जो भी पसंद आए वो आप तरीका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये रही मेरी पजामे की वीडियो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही। Thank you.